हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज coding decoding के बेहतरीन सवाल हैं, वो भी लेटेस्ट पूछे हुए। तो इन पैटर्न को आप ध्यान में रखना। ये जो आपके questions coding decoding के मैंने लिए हैं, Selection Post फेज जो अभी एग्ज़ाम हुआ था 2024 में, उसमें पूछे हुए क्वेश्चन है। तो ये आप देख सकते हो, जो आपके सामने क्वेश्चन है ये आपका 25/6/2024 को पूछा गया। तो बेहतरीन सवाल है या नहीं है, पहले आप इसे खुद से करना। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और पैटर्न को भी आपको ध्यान में रखना है। तो बहुत सारे क्वेश्चन coding decoding के पूछे गए हैं, लेकिन काफ़ी आसान क्वेश्चन पूछे गए हैं जिसमें सिंपल सा गैप होता है, क्रॉस पैटर्न के क्वेश्चन होते हैं जो हमने काफ़ी किए। उसमें से मैं आपके लिए अच्छे क्वेश्चंस लेके आया हूँ, जिससे आपको कम समय में सही क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे जो अलग पैटर्न के। और एक पैटर्न तो इसमें ऐसा है, उससे काफ़ी क्वेश्चन अभी हाल फिलहाल में पूछे गए हैं, वो भी कई सारे एग्जाम में, जैसे CHSL में मिल जाएंगे आपको, CGL में भी मिल जाएंगे, तो वो भी आपको अभी देखने को मिलेगा। तो आपके सामने जो क्वेश्चन है आप देखो, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है सर्टेन कोड language में GROSS को 4 लिखा हुआ है, MOIST को आपका 8 लिखा गया है, ZEBRA को आपको बताना है क्या लिखा जाएगा। अब जैसे आप यहाँ पे देखेंगे 4 8, तो आपको एक बात तो समझ में आएगी कि ये आपका इनकी पोजीशन का सम तो नहीं हो सकता। क्या हो सकता है? हो सकता है कि जिसमें जितने इसमें आपका लेटर्स यूज हो रहे हैं वो लिखा हो, या आपका वोवल और कंसोनेंट से रिलेटेड लॉजिक हो सकता है। जैसे आपने यहाँ पे 4 देखा तो आप देखोगे यहाँ पे हो सकता है कि यहाँ पे 4 कंसोनेंट हैं वो लिखा गया हो, लेकिन आगे आप देखोगे यहाँ पे 8 लिखा हुआ है, तो इसका मतलब ये तो है नहीं। और ऐसा भी नहीं है सभी में आपके 5-5 लेटर्स हैं, यहाँ 5 है, यहाँ भी 5 है, यहाँ भी 5 है, तो इसका मतलब लेटर्स भी नहीं है, वो भी आपका नहीं लिखा गया। तो और क्या हो सकता है? अब देखो पोजीशन का सम नहीं है, लेकिन हो सकता है कि पोजीशन का आप सम करो और उसका आप सिंगल डिजिट में आपका जो डिजिटल सम होता है वो करके आपको मिल जाए, वो भी हो सकता है, क्योंकि कई बार उस तरीके का भी लॉजिक पूछा गया। तो आप ये भी बोल सकते हो, जैसे यहाँ पे GROSS लिखा है कि ये भी पैटर्न होता है, मैं पहले आपको बता दे रहा हूँ। इसमें और क्या पैटर्न हो सकता है? आपने कहा इसमें क्या वॉवल्स कितने हैं, स्वर कितने हैं, एक है, बाकी 4 क्या हैं, व्यंजन है, तो यानी कि 1 इंटू फोर हो सकता है। आगे आपने देखा MOIST में आपके कितने हैं, आप कहोगे स्वर जो हैं, वॉवल्स जो हैं वो आपके कितने हैं, 2 हैं, और यहाँ पे जो आपके कंसोनेंट हैं वो आपके कितने हैं, 3 है व्यंजन, लेकिन ये 6 आ रहा है जबकि यहाँ पे तो 8 है, इसका मतलब ये वाला पैटर्न भी नहीं है। फिर आप यहाँ पे देखोगे, मैं जब इतना बता रहा हूँ तो इससे पहले आप पॉज करके ज़रूर इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करना, तभी आपको पता चलेगा कि अच्छा क्वेश्चन है या नहीं है। तो इसमें पैटर्न क्या है, आप इसमें पोजीशन का सम करके देख सकते हो, फिर उसका आप डिजिटल सम करोगे वो भी हो सकता है, लेकिन वो यहाँ पे नहीं है। पैटर्न ये है, आप देखोगे GROSS, अपोजिट का भी करके देख सकते हो, लेकिन यहाँ पे पैटर्न क्या है देखो, जी की पोजीशन कितनी होती है, 7 होती है। आर के अपोजिट की पोजीशन यहाँ पे लिखनी है, आर का अपोजिट आई होता है, उसकी पोजीशन 9 होती है। फिर ओ की पोजीशन 15, फिर एस के अपोजिट की पोजीशन यानी कि एस का अपोजिट एच होता है, उसकी पोजीशन कितनी है, 8 है। इसी तरीके से एस की पोजीशन यानी कि अल्टरनेट चल रहा है, पहले पोजीशन फिर अपोजिट की पोजीशन, तो यहाँ पे आप देखोगे एस की पोजीशन 19 हो जाएगी। अब इन सभी का आप सम करोगे आप देखोगे इसका सम कितना आता है, तो आप देखोगे ये कितना आएगा, नौ सोलह हो गया यहाँ पे, सोलह और पंद्रह तीस इकतीस, इकतीस और आठ कितना हो जाएगा आपका उनचालीस, थर्टी नाइन हो जाएगा। थर्टी नाइन में दस आप जोड़ोगे तो आपको मिलेगा यहाँ पे फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन एक फिफ्टी हो गया, फिफ्टी एट आ जाएगा और फिफ्टी एट आ गया इसका सम, ठीक है। किस तरीके से सम कर रहा हूँ ये देखना, फिफ्टी एट आया, फिर इसका हमने डिजिटल सम करना है, यानी कि इनकी डिजिट का सम करना है, सिंगल डिजिट में लेके आना है। तो आप देखोगे ये कितना आएगा, आठ पाँच तेरह आएगा, फिर से इसका सिंगल डिजिट में लेके आना है तो तीन एक चार आ गया। इस तरीके से आपने देखा यहाँ पे चार आया। इसी तरीके से आप MOIST को करेंगे, M O I S T, यहाँ पे देखेंगे एम का पोजीशन का लिखना है, फिर नेक्स्ट वाला अपोजिट की पोजीशन लिखनी है, ओ का अपोजिट क्या होता है एल, तो बारह आ जाएगा। इसी तरीके से आप देखो आई की पोजीशन नौ आएगा, फिर एस के अपोजिट की पोजीशन यहाँ पे एच आठ आ जाएगा और फिर यहाँ पे बीस आ जाएगा। इसका आप सम करेंगे तो आप देखेंगे बारह और तेरह पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस और बीस आपका पैंतालीस हो गया, पैंतालीस में आप दस जोड़ेंगे पचपन आएगा और पचपन में अगर आप सात जोड़ते तो आपको क्या मिलता है, सिक्सटी टू मिलता है। फिर से सम कर दो, सिंगल में आपको ले जाना है सिंगल डिजिट में, तो छः और दो आठ आ गया, तो आप देख सकते हो यहाँ पे आठ लिखा गया है। इसी तरीके से आप ZEBRA को हम यहाँ पे करेंगे तो आप देखोगे ZEBRA को हम करेंगे Z E B R A, यहाँ पे आप देखोगे जेड की पोजीशन छब्बीस और ई के अपोजिट की पोजीशन आपको पता है ई का अपोजिट क्या होता है, वी होता है, उसकी पोजीशन आपकी बाईस आ जाएगी और बी की पोजीशन दो आएगी। फिर से अपोजिट की पोजीशन लिखनी है, आर का अपोजिट क्या होता है आई, नाइन आ जाएगा और यहाँ पे एक आ जाएगा इसकी पोजीशन, यानी कि एक की पोजीशन एक के अपोजिट की पोजीशन। छब्बीस और बाईस आपका कितना हो जाएगा यहाँ पे, छब्बीस और बीस छियालीस दो अड़तालीस हो गया, अड़तालीस दो पचास हो जाएगा, पचास और दस कितना आ जाएगा, सिक्सटी आ जाएगा। तो आप देखोगे इसका आप सम करोगे छः प्लस जीरो करोगे यहाँ पे तो आपका छः आ जाएगा। तो आप देखो इसका राइट आंसर क्या है, सेकेंड ऑप्शन है। अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा पैटर्न है, मतलब एक नया पैटर्न यहाँ पे पूछा गया है, तो इसे आप ध्यान में ज़रूर रखना। तो इस तरीके से भी आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यहाँ पे एक और पैटर्न यहाँ पे देखने को मिलेगा, आप इस तरीके से भी कर सकते हो इसको, अगर आपने खुद से किया होगा तो हो सकता है। जैसे आप देखोगे GROSS, G R O S S, तो आप देखोगे यहाँ पे इनकी पोजीशन क्या है, इसकी पोजीशन सात है, इसकी पोजीशन अट्ठारह है, इसकी पोजीशन पंद्रह है और यहाँ पे एस की पोजीशन उन्नीस उन्नीस। तो आप देखोगे इन दोनों को माइनस करोगे जीरो आ जाएगा, इन दोनों को माइनस करोगे अट्ठारह में से पंद्रह तीन आएगा, फिर सात में से आप माइनस तीन करोगे तो आपको चार मिल जाएगा। ऐसे ही आप MOIST में करके देखो, ये पैटर्न भी मतलब ऐसे भी मिल रहा है इसका आंसर, लेकिन ये वाला तो काफ़ी बार पूछा जाता है इस तरीके से। यहाँ पे तो सिंगल डिजिट सम है, ऐसे आपका सम भी पूछा जाता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि इनके एक की पोजीशन एक के अपोजिट का सम भी लिखा होता है। अगर आप पहले coding decoding के क्वेश्चन देखेंगे, सीजीएल या सीएचएसएल 2020 में एक पैटर्न पूछे गए थे, तो यहाँ पे देखो इस तरीके से भी आपका होगा, जैसे मैंने बताया इनका आप यहाँ पे माइनस करोगे तीन आए, यहाँ जीरो आया और सात में से भी तीन करो माइनस करोगे चार आएगा। ऐसे ही हम MOIST का करके भी देख लेते हैं, M O I S T, आप देखोगे पोजीशन तेरह, यहाँ पे पंद्रह, यहाँ आपका आ जाएगा पंद्रह, ये ये आपका नौ, उन्नीस, बीस। तो यहाँ देखोगे आप ये माइनस वन आ जाएगा और ये पंद्रह में से नौ आप देखोगे कितना आएगा, पंद्रह में से नौ छः आएगा और ये छः माइनस वन, फिर इन दोनों को माइनस कर लो, ये आपका छः माइनस वन पाँच आएगा और फिर इस तेरह में से आप पाँच माइनस करोगे तो आपको आठ मिल जाएगा। इसी तरीके से आप ZEBRA के साथ भी कर सकते हो। एक बार मैं आपको देखो छब्बीस इनकी पोजीशन लिख रहा हूँ, पाँच दो अट्ठारह एक, तो आप देखोगे अट्ठारह में से एक यहाँ पे जाएगा सत्रह आएगा, पाँच में से दो यहाँ पे जाएगा तीन आएगा और आप देखोगे सत्रह और तीन ये बीस हो गया और छब्बीस में से बीस आपका आप माइनस करोगे तो ये आपका छः आ जाएगा। तो ऐसे भी आप बोल सकते थे, लेकिन आपको ये ध्यान में रखना है, पैटर्न अच्छा पैटर्न है तो एक बार इसे आप ज़रूर देखना। तो ये अलग सा एक क्वेश्चन पूछा गया और कब पूछा गया ये भी आप देख सकते हो, मैंने कोई क्वेश्चन खुद से नहीं बनाया, तो आप देखोगे यहाँ पे ये पूछा गया। ये क्वेश्चन आप ध्यान में रखना, ऐसे भी पूछा जा सकता है। हालांकि अगर आपने पहले नहीं किया होगा तो एग्जाम में अगर ऐसा पैटर्न आता है तो ज़रूर फंसेंगे, क्योंकि हर नया पैटर्न है, थोड़ा सा अलग सा पैटर्न है। अगर पहले किया होगा तो एक बार आप ऐसे भी सोच सकते हो। ध्यान आपको ये रखना है कि यहाँ पे आपका सिंगल डिजिट होगा तो तब आपको समझ में आ जाएगा। कभी-कभी ऐसा होता है इनकी पोजीशन का सम ही हो जाता है, ठीक है, या आपका यहाँ पे स्क्वायर भी होता है, क्यूब भी होता है, ऐसा भी यहाँ पे दिया होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये पैटर्न भी आपका काफ़ी पूछा गया है, इसे भी आपको ध्यान में रखना है। अब देखोगे फीचर को यहाँ पे one zero one zero one zero लिखा गया है। इसी तरीके से कैंडिडेट को आप देखोगे ये लिखा गया है, हॉलीडे को क्या लिखा जाएगा। अब जैसे ही आप यहाँ पे नंबर देखोगे, जब आपके नंबर होते हैं या तो क्या हम क्या देखते हैं, इनकी पोजीशन होती है या इनके अपोजिट की पोजीशन है, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आप देखोगे वन और जीरो की फॉर्म में ही आपका लिखे गए, बाइनरी नंबर से एक तरीके से आप बोल सकते हो, उसमें लिखे गए। अब पैटर्न है क्या, जैसे आप देखोगे F E A T U R E, feature को आपका क्या लिखा गया है, one zero zero one zero one zero. अब देखो किस तरीके से लिखा गया है, यहाँ पे आपको ध्यान रखना है वॉवल्स और कंसोनेंट का। आप देखोगे जो भी आपका कंसोनेंट है यानी कि व्यंजन है उसको तो वन लिखा गया है, और जो भी आपका वॉवल्स है यानी कि स्वर है उसे क्या लिखा गया है, जीरो। देखो ये आपका कंसोनेंट है वन, वॉवल्स जीरो, ये देखो वन कंसोनेंट, फिर वॉवल्स आया जीरो, फिर आपका कंसोनेंट आया वन, फिर वॉवल्स आया जीरो। समझ में आया पैटर्न क्या है। इसी तरीके से आप कैंडिडेट को भी देख सकते हो। देखो सी को वन लिखा है, फिर ए को जीरो, एन को फिर से वन, डी को वन, फिर आई को जीरो लिखा है, फिर डी को वन। ये पैटर्न भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। ये भी पूछा जाता है, इसको आसानी से आप देख सकते हो। जैसे वन जीरो जीरो लिखा है, हमेशा वन जीरो नहीं होगा, हो सकता है कभी ऐसा हो, ऐसे भी पैटर्न पूछा गया जैसे one two one two one two, ऐसे भी आपका हो सकता है, कुछ भी नंबर हो सकता है, लेकिन पैटर्न को आपको ध्यान में रखना है। तो ऐसे ही आप हॉलीडे को यहाँ पे करोगे H O L I D Y, H O L I D A Y, तो आप देखोगे एच है आपका कंसोनेंट है तो वन, ओ है वॉवल्स है तो जीरो, फिर वन आएगा, फिर आई है आपका स्वर है जीरो, फिर आपका यहाँ पे वन आ जाएगा, फिर जीरो, फिर वन। तो आप देखो कौन सा ऑप्शन है आपका, one zero one zero one zero one, first option आपको दिख जाएगा, ये इसका राइट आंसर है। तो इस पैटर्न को भी आपको ध्यान में रखना है। ये आपका क्वेश्चन पूछा गया इक्कीस छः दो हज़ार चौबीस को पूछा गया है, ठीक है। टाइमिंग आप देख सकते हो, सेकंड शिफ्ट आप बोल सकते हो, उसमें पूछा गया। तो अच्छा क्वेश्चन है, इसे ध्यान में रखना। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसे तो आपको ध्यान में रखना ही रखना है, क्योंकि Selection Post में भी इसके काफ़ी क्वेश्चंस पूछे गए। इस पैटर्न से आपका तीन चार क्वेश्चन पूछे गए और भी क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। जैसे आप देखोगे PARADOX को ये लिखा गया, WIPES को ये लिखा गया। अगर आप सॉल्व करना चाहोगे तो पहले इसे सॉल्व करना, इसे डिकोड करना, क्योंकि इसमें आपके कम लेटर्स हैं, आपको पैटर्न ढूंढने में आसानी होगी। जैसे आप देखोगे हम जनरली क्या करते हैं, गैप देखते हैं, बहुत सारी चीज़ें देखते हैं, वो यहाँ पर है नहीं, गैप यहाँ पर है नहीं। तो आप देखोगे यहाँ पर पैटर्न है तो है क्या, आप देखोगे मैंने कई बार आपको बताया है PARADOX, मैं पहले WIPES को करके बताता हूँ ताकि चलो PARADOX को ही कर लेते हैं, लेकिन एग्जाम में अगर आप करना चाहो इसे करोगे। PARADOX को देखो, अब इसे यहाँ पे क्या लिखा गया है, IXGXUJA, ये लिखा गया। इसी तरीके से WIPES को यहाँ पे लिख देता हूँ WIPES, इसे लिखा गया, पहले खुद से आप सभी कर लेना, BPITF ये लिखा गया। अब देखो यहाँ पे अगर आप गैप देखोगे, गैप आपको मिलेगा नहीं, मतलब बराबर गैप मिलेगा नहीं, पी से आई, डब्ल्यू से बी, ऐसे आप देख सकते हो, क्रॉस में भी आप देख सकते हो, वो भी आपको यहाँ पे मिलेगा नहीं। अब यहाँ पे पैटर्न क्या है, अगर आप इनकी पोजीशन देखते हो तो आप देखो इसकी पोजीशन सोलह है, इसकी पोजीशन नौ है, इसकी पोजीशन एक है, इसकी पोजीशन चौबीस है, इसकी पोजीशन अट्ठारह है, इसकी पोजीशन सात है, ये एक है, ये चौबीस है, ये आपका चार है, ये इक्कीस है, ये आपका पंद्रह है, ये आपका दस है। अब ये देखते ही पोजीशन लिखते ही आपको समझ में आ गया होगा, अगर आपने पहले क्लास की होगी तो ये वन है। अब देखो इनका सम सोलह और नौ पच्चीस, इधर पच्चीस, यहाँ आपका पच्चीस है, यहाँ भी आपका पच्चीस है, इक्कीस और चार पच्चीस, पंद्रह और दस पच्चीस, और ये भी आपका पच्चीस है। पैटर्न सिंपल है। पैटर्न है क्या, जो भी आपका यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, इनका सम पोजीशन का सम करेंगे वो बराबर आ रहा है। इसी तरीके से यहाँ देखो तेईस और दो पच्चीस, सोलह और नौ पच्चीस, फिर से सोलह और नौ पच्चीस, और बीस और पाँच पच्चीस, और उन्नीस और छः आपका पच्चीस आ जाएगा। तो ये पैटर्न काफ़ी पूछा जाता है, ठीक है। इस पैटर्न को मैं एक अलग तरीके से ही बता दूंगा, कई लोग इसकी अपोजिट करके भी करते हैं, वो भी आपका सेम ही है। अब इसी तरीके से हम PARALLEL को कर देंगे यहाँ पे P A R A L L E L. आप देखोगे अब पी की पोजीशन 16 है, मुझे क्या चाहिए, मुझे यहाँ पे 25 चाहिए, तो यहाँ पे कितना ऐड करूँगा, 9 ऐड करूँगा, तो यहाँ पे आई आ जाएगा। इसी तरीके से ए की पोजीशन आपकी क्या है, 1 है, 25 चाहिए तो 24 होना चाहिए, आई एक्स। आर का 18 है, मुझे 25 चाहिए तो 7 होना चाहिए, तो क्या आ जाएगा, जी आ जाएगा। ए का 1 है तो मुझे 25 चाहिए तो चौ-, 24 ऐड करना पड़ेगा, यहाँ पे एक्स आ जाएगा। एल 12 है, 25 चाहिए 13 एम आ जाएगा, यहाँ भी एम आएगा। और ई आपका 5 है, मुझे 25 चाहिए तो यहाँ यानी कि 20 पोजीशन वाला यहाँ पे लेटर चाहिए, तो टी आ जाएगा और ये फिर से एल है, एम आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या है, I X G X M M T M, ये फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो अब यहाँ पे देखो, इसे इस तरीके से भी आप कर सकते हो, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आप देखोगे ये पैटर्न तो आपको ध्यान में रखना ही रखना है, क्योंकि इसके बहुत सारे क्वेश्चन Selection Post में पूछे गए हैं। आप देखोगे तो आपको 3-4 क्वेश्चन मिल जाएंगे। अब आप यहाँ पे देखोगे डब्ल्यू I P E S, इसको मैं दूसरे तरीके से ही बता देता हूँ। इसे आपका क्या लिखा गया है, B P BPITF। अब देखो यहाँ पे क्या है, बी है। अगर आप डब्ल्यू में आप 2 ऐड करते हो तो आपको क्या मिलेगा, वाई मिलेगा, वाई का अपोजिट आपका बी है। ऐसी आई में 2 ऐड करते हो तो आपको क्या मिलेगा, आई का, आई में 2 ऐड करोगे के मिलेगा और के का अपोजिट पी है। पी में 2 ऐड करोगे तो आर मिलेगा, आर का अपोजिट आई है, यानी कि प्लस 2 करके फिर उसका अपोजिट लिखा गया है। ऐसे ही ई में 2 ऐड करोगे तो आपको जी मिलेगा, जी का अपोजिट आपका टी है। एस में 2 ऐड करोगे तो आपको यू मिलेगा और यू का अपोजिट आपका क्या है, एफ है। तो आप इसे इस तरीके से भी बोल सकते हो कि आपका ये भी आपका पैटर्न है। तो कई लोगों ने ऐसे किया होगा, अगर पहले खुद से किया होगा तो, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है ये आपका आसान सा है। और इसे देखने का एक और तरीका है, यहाँ पे अगर ये पैटर्न है तो आप देखोगे यहाँ पे देखो, यहाँ आपको ये कैसे दिखेगा मैं आपको बताता हूँ। ये पैटर्न है, मैं इसे एक बार रफ कर लेता हूँ, आप देख लेना। मैं आपको ये समझाऊंगा कि अगर ये पैटर्न है तो आप एक तरीके से और जल्दी से कर सकते हो, क्योंकि इतनी बार पूछा जा रहा है तो आपको यहाँ पे ये पैटर्न आपको सभी को समझ में आ गया होगा। इसे तो ध्यान में रखना ही रखना है क्योंकि ये बहुत बार पूछा गया है, मैंने भी आपको बताया है। और आप देखो अब यहाँ पे आप देखोगे पैटर्न को अगर आप देखोगे, देखो P को I लिखा गया, आपको ये देखना है, यहाँ भी P को I लिखा गया क्योंकि अगर सम बराबर होगा P को वही लिखा जाएगा। और सेकंड में यहाँ भी देखो P को I लिखा गया, P के सामने वाला। इसी तरीके से A को X लिखा गया देखो, और यहाँ पे A आगे नहीं है तो आप देखो यहाँ भी A को X लिखेंगे, P को I लिखेंगे। इसी तरीके से R को G लिखा गया है, आप देखोगे R को यहाँ पे G लिखा हुआ है और A को X लिखा है। देखो A दो बार आया ना, दोनों बार A को X ही लिखा है, इससे भी आपको समझ में आ जाएगा। और इसी तरीके से देखो P को यहाँ भी I लिखा है, P को यहाँ भी I लिखा है, तो ये आपको समझ में आ जाएगा कि ये कहीं ना कहीं पोजीशन का सम वाला पैटर्न है। D को U लिखा है, अगर D और कहीं आएगा, देखो O X कहीं नहीं आया, देखो फिर X को A लिखा गया है, X को A लिखा, देखो ये आप देखो यहाँ भी ए एक्स ऐसे लिखा गया, यहाँ भी ए एक्स लिखा गया, तो ये भी आप यहाँ पे ये पैटर्न भी लगा सकते हो। अब ये मत कह देना ये तो हम सम करने की ज़रूरत ही नहीं थी हमें, हमें ये करना ही नहीं था। आप सीधे कहते कि यहाँ पे जो फेस लेटर लिखा है वही यहाँ पे आपका इसका पैटर्न है। आप देखो पी को आई लिख दिया, चलो ये मैं मान लेता हूँ, पी को आई लिखा, ए को एक्स लिखा, फिर आर को जी लिखा, फिर ए को एक्स लिखा, लेकिन एल को क्या लिखोगे ये कैसे पता चलेगा, क्योंकि एल तो यहाँ भी नहीं आया है, यहाँ भी नहीं आया है, इसलिए ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ तक तो आप समझ जाओगे, ये पैटर्न भी होता है और कई बार इसमें भी गलती होती है, यानी कि जो सामने फेस लेटर लिखा होता है वही आपका यहाँ पे पैटर्न होता है इसमें। तो लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ तक तो आप सीधे कर लोगे पैरा को, क्योंकि यहाँ पे पी ए आर ए तो लिखा हुआ है, आई जी आई एक्स जी एक्स, लेकिन उसके बाद एल का क्या लिखोगे ये आपको समझ में नहीं आएगा। इसलिए ये आपको यहाँ पे ज़रूर ध्यान में रखना है कि ये पोजीशन का सम है इनके, समझ में आ गया। तो इसे आप ज़रूर ध्यान रखना, अच्छा पैटर्न था। इसके बाद वाला क्वेश्चन जो है ये आप कमेंट में बताएंगे, इसका आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो ये coding decoding के यहाँ पे अच्छे पैटर्न थे जो यहाँ पे देखने को मिले, तो एक बार इनको आपको ज़रूर ध्यान में रखना है। जो ये लास्ट में मैंने पैटर्न बताया ना, ये वाला तो बिल्कुल रखना ही रखना, क्योंकि इसके क्वेश्चन ही आपका कई क्वेश्चन तो Selection Post में पूछे गए हैं, और बाकी ये वाला पैटर्न उसके बाद इसे आपको ध्यान में रखना है क्योंकि ये भी पूछा गया, और इसे भी आपको ध्यान में रखना है क्योंकि ये एक बार तो इसमें मिला है, आगे भी आपका पूछा जा सकता है। तो इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में अच्छे क्वेश्चन के साथ। खूब सारे क्वेश्चन coding decoding के मैंने करवाए हुए हैं, आप उन्हें भी देख सकते हो। अगर आप उन्हें भी देखोगे कहीं ना कहीं आपको ये पैटर्न तो आपको वहाँ भी मिल जाएंगे जो मैंने अभी आज तक आपको बताया। अगर पहले किसी ने देखा होगा तो उसे।